वो question क्या है A is twice as fast as B, A क्या है B से क्या है two times fast and B is thrice as fast as C, तो जो B है वो C से क्या है thrice है, जर्णी covered by C is 54 minutes, will be covered by B and B, तो यह बताना है कि अगर C क्या है 4 minute में क्या है, उस जर्णी यो cover करता है, तो जो B है वो उसी जर्णी कितने minute में cover करेगा, देकि इस simple question है, देकि C और B और A, मान के चलिए है अपन क्या करते है, उपर क्या हो लग कि B है वो thrice of fast किसे C से, तो मान के चलिए कि C क्या करता है, X speed से दोड़ता है, तो B क्या होगा, 3X से दोड़ेगा, अब क्या हो लगा है, कि A is twice as fast as B, अगर A क्या है, twice है, किस से B से, तो B की speed क्या है, 3X है, तो A की speed क्या होगी, 2 into 3X, इसको simply solve करिए, तो क्या हो जाएगा, X, 3X और 6X, ठीक है न, तो ratio क्या आ गया, ratio आ गया, 1 ratio, 3 ratio, 6 आ गया, ठीक है न, यह ratio आ गया, अब क्या question में क्या होला, कि अगर A क्या करता है, चाओन में क्या करता है, उसको कवर करता है, किसको उस जर्णी को, तो कौन कवर करेगा, B को उसको कितने मिट में कवर करेगा, तो simple question एक ची देखिएगा आप, कि 54 को करिए simply क्या, 3 times है, तो 3 से करिए divide, 3 से divide करेंगे तो कितना है, 3 बंजा 3, और 3 एडिया 24, तो 18 minutes लगेंगे, किसको B को कवर करने में, ठीक है न, उस ज जर्णी को, अब एक ची देखिएगा, अगर आपसे पूछे की, एक हो कितना समय लगेगा, एक हो कितना लगेगा, कुछे नहीं करने न, 54 अपन करिए कि 6, तो कितना आएगा, 9 minutes लगेंगे, किसको एक हो, एक हो लगेगा, कितना 9 minutes लगेंगे, ओके दोस्तों, तो option में क्या है, option में, option answer क्या हो, आपना 18 होगा, क्योंकि question में क्या पूछा गया, question में किसका पूछा क्या, b का पूछा गया, option number क्या होगा, option number first क्या होगा, इसका answer होगा, okay, दोस्तों,